ITBP Indo Tibetan border police force में आपकी जो वैकेंसी जारी की गई है, हेड कांस्टेबल, ड्रेसर वेटनरी और कांस्टेबल के लिए animal transport and constable kennelman के पद रहने वाले हैं, जिसके लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आपका जो कि ऑनलाइन स्टार्ट हो चुका है 12 अगस्त 2024 से, जिसकी लास्ट डेट 10 सितंबर 2024 रहने वाली है। आईटीबीपी का ये ऑफिशियल पोर्टल है, जहां से आप अपने फॉर्म को फिल कर सकते हैं। आपको न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन का टैब देखने को मिलेगा। अगर आपने इससे पहले कोई सा भी आईटीबीपी का फॉर्म फिल किया है तो आपको न्यू रजिस्ट्रेशन करने की आवश्यकता नहीं है, आप डायरेक्ट यहाँ पे लॉगिन हो सकते हैं। यहाँ पे आप जो कि ईमेल आईडी फिल करेंगे, पासवर्ड जो आपने डिजाइन किया था रजिस्ट्रेशन टाइम उसे आप यहाँ पे फिल करेंगे। अगर आपको पासवर्ड पता नहीं है तो आपको यहाँ पे देखिए रीसेट पासवर्ड का टैब मिलेगा, आप इस पर क्लिक करके अपना पासवर्ड जो कि रीसेट कर सकते हैं। कैप्चर कोड को आप फिल करेंगे और लॉगिन वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। वहीं अगर न्यू यूजर हैं, अगर आपने आईटीबीपी का अभी तक कोई सा भी फॉर्म नहीं फिल किया है तो आपको यहाँ पे रजिस्टर हेयर का टैब मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन पेज ओपन हो जाएगा। हमारा रजिस्ट्रेशन पेज जो कि ओपन हो चुका है। अब यहाँ पे आपको अप्लीकेंट फर्स्ट नेम, तो क्लास टेंथ के अकॉर्डिंग अपना यहाँ पे जो कि फर्स्ट नेम फिल करेंगे। अगर मिडिल नेम है तो आप उसे फिल कीजिए, नहीं तो उसे आप ब्लैंक छोड़ सकते हैं। लास्ट नेम है तो आप उसकी एंट्री यहाँ पे कर देंगे। उसके बाद आप जो कि यहाँ पे ईमेल आईडी फिल करेंगे, ईमेल आईडी को जो कि यहाँ पे कंफर्म करेंगे। न्यू पासवर्ड जो कि आपको जनरेट करना है, पासवर्ड आपका कैसा होना चाहिए, पासवर्ड आपका minimum to eight to sixteen character के बीच में होना चाहिए, जिसमें upper case, lower case, number और स्पेशल कैरेक्टर का यूज करके आप जो कि अपना पासवर्ड यहाँ पे डिजाइन करेंगे। पासवर्ड आप कैसे बना सकते हैं, जैसे आप मेरा नाम जैसे राहुल है तो आर आप कैपिटल ले लेंगे, इसी तरीके से स्मॉल लेटर ले लेंगे और उसके बाद आप नंबर की एंट्री कर देंगे और जो कि एक स्पेशल कैरेक्टर का यूज कर देंगे। इस तरीके से जो कि अपना पासवर्ड बनाएंगे। उसके बाद पासवर्ड को आप यहाँ पे कंफर्म करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ फिल करना है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका कैलेंडर ओपन हो जाएगा। पहले जो कि आप ईयर यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद मंथ की एंट्री करेंगे, डेट की एंट्री कर देंगे। तो इस तरीके से अपना डेट ऑफ बर्थ जो कि आप फिल करेंगे। यहाँ पे सिक्योरिटी क्वेश्चन आपको एक फिल करना है, इसमें कई सारे ऑप्शन है, इसमें से कोई एक ऑप्शन जो कि आप सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे जो कि सिक्योरिटी क्वेश्चन आप जो कि फिल कर देंगे, जो कि मिनिमम सिक्स कैरेक्टर का आपका होना चाहिए। उसके बाद जो कि कैप्चर कोड को फिल करेंगे, सबमिट वाले टैब पे क्लिक कर देंगे तो आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पे आपको एक लिंक प्राप्त होगा। लिंक पे आप जाएंगे, वहां से क्लिक करके लिंक को जो कि एक्टिवेट करेंगे। तो जब तक आप जो कि वेरीफाई ईमेल आईडी नहीं करेंगे तब तक आपका फॉर्म जो कि लॉगिन नहीं होगा। ईमेल आईडी पे एक्टिवेशन लिंक एक्टिवेट करने के बाद आप जो कि अपना ईमेल आईडी यहाँ फिल करेंगे, पासवर्ड जो आपने डिजाइन किया तो उसे फिल करेंगे, कैप्चर कोड को आप फिल करेंगे, लॉगिन वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। हमारा फॉर्म जो कि लॉगिन हो चुका है। आपको कुछ इस तरीके से आपका होम पेज देखने को मिलेगा। जो भी आपकी वैकेंसी लाइव चल रही है आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी, जैसे कांस्टेबल एनिमल ट्रांसपोर्ट, इसी तरीके से हेड कांस्टेबल ड्रेसर वॉलेंट्री। तो आप इस तरीके से देख सकते हैं। आपको यहाँ पे आना है, प्रोफाइल डिटेल वाले टैब पे क्लिक करना है।
पर्सनल डिटेल देखिए हमारा ओपन हो चुका है। हमने पहले भी फॉर्म अप्लाई किए हैं, इसलिए हमारा जो कि पर्सनल डाटा सारा सेव है। अगर आप न्यू कैंडिडेट हो तो आपको ये डिटेल फिल करनी पड़ेगी। जैसे फादर नेम आप यहाँ पे फिल करेंगे, सिक्योरिटी रीजन से मैंने चीज़ों को हाइड कर रखा है, मदर नेम आप यहाँ फिल करेंगे। उसके बाद जो कि नेशनैलिटी में जो कि आप इंडिया सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपको देखिए यहाँ पे परमानेंट एड्रेस डिटेल जो कि फिल करना है। एड्रेस लाइन फर्स्ट में अपना विलेज फिल कर सकते हैं, पोस्ट फिल कर सकते हैं, अपने स्टेट का नेम जो कि आप इस कैलेंडर के माध्यम से फिल कर सकते हैं। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट फिल करेंगे, पिन कोड की एंट्री कर देंगे। अगर आपका परमानेंट एड्रेस और कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस अगर सेम है तो आप यहाँ पे चेक मार्क कर देंगे। अगर आप अलग अलग फिल करना चाहें तो कर सकते हैं। उसके बाद अदर डिटेल में आपको रिलीजियस मतलब अपना धर्म बताना है, आपको लिस्ट मिल जाएगी, इसमें से जो कि अपना रिलीजियस सेलेक्ट कर लेंगे। नेशनैलिटी में आप इंडियन जो कि सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आप स्पोर्ट कोटा में इंटरेस्टेड हैं तो आप यहाँ पे यस कर सकते हैं। उससे रिलेटेड आप यहाँ पे जो कि डिटेल बता सकते हैं कि कौन सा जो कि आप स्पोर्ट कोटा में जो कि अचीव किया है आपने, उसकी डिटेल बता सकते हैं। अगर नहीं है तो सिंपली आप यहाँ पे नो वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद देखिए क्वालिफिकेशन डिटेल आपको जो कि फिल करनी है, तो हम जो कि एनिमल ट्रा, ट्रांसपोर्ट जो कि पोस्ट के लिए फॉर्म फिल कर रहे हैं तो उसकी क्वालिफिकेशन सिर्फ टेंथ पास है, तो आपको यहाँ पे लिस्ट मिल जाएगी। आप जो कि tenth pass high school SSC वाला ऑप्शन जो कि सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पे अपने इंस्टीट्यूट या कॉलेज का फुल नेम फिल करेंगे, यहाँ पे अपना परसेंटेज जो कि फिल कर देंगे। अब हम यहाँ पे देखिए हम नोटिफिकेशन में भी हम क्वालिफिकेशन की बात करेंगे। यहाँ पे आपको वैकेंसी डिटेल देखने को मिल जाएगी। डेजर्ट वेटनरी मेल और फीमेल के लिए कितनी वैकेंसी है, टोटल नौ रहने वाली है। वहीं एनिमल ट्रांसपोर्ट मेल और फीमेल के लिए टोटल 115 वैकेंसी रहने वाली है। कैटेगरी वाइज आपको यहाँ पे वैकेंसी नंबर आप देखने को मिल जाएगी। कैनल मैन के लिए देखिए टोटल वैकेंसी चार रहने वाली है। नीचे आप आएंगे तो आपको यहाँ पे देखिए स्केल, पे स्केल आपका क्या रहने वाला है, पे मैट्रिक्स आपका क्या रहने वाला है, लेवल फोर की पेमेंट रहने वाली है पच्चीस हजार पाँच सौ से इक्यासी हजार सौ रुपये के बीच में रहने वाली है। वहीं कांस्टेबल एनिमल ट्रांसपोर्ट के लिए और कांस्टेबल कैनल मैन के लिए क्या लेवल थ्री की जो कि पेमेंट रहने वाली है इक्कीस हजार सात सौ से उनहत्तर हजार सौ रुपये के बीच आपकी जो कि सैलरी रहने वाली है। अब क्वालिफिकेशन की बात करेंगे तो हेड कांस्टेबल ड्रेसर और वेंट्री के लिए अट्ठारह से सत्ताईस साल एज क्राइटेरिया रहने वाला है। वहीं कांस्टेबल एनिमल ट्रांसपोर्ट के लिए अट्ठारह से पच्चीस साल आपकी एज क्राइटेरिया रहने वाली है। वहीं अगर हेड कांस्टेबल ड्रेसर और वेटनरी पोस्ट के लिए क्लास ट्वेल्थ पास आउट हैं आप, क्लास ट्वेल्थ पास हैं और साथ में ही आपके पास देखिए पारा वॉलंटरी कोर्स होना चाहिए या आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए या मिनिमम आपको वन ईयर का आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए, तो आप इसके लिए आवेदन करेंगे। कांस्टेबल एनिमल ट्रांसपोर्ट के लिए सिर्फ आप टेंथ पास आउट हैं तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। इसमें कोई भी एक्सपीरियंस, कोई भी सर्टिफिकेट की आवश्यकता नहीं है। वही हम बात करेंगे कांस्टेबल कैनलमैन के लिए टेंथ पास हैं, सिंपली आप नॉर्मली टेंथ पास हैं तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं।
अब यहाँ पे आप जेंडर बताएंगे मेल या फीमेल, आप उसे जो कि चेक मार्क कर देंगे। मैरिटल स्टेटस बताएंगे, मैरिड है, अनमैरिड है, विडो है, डिवोर्स है, तो अपने अकॉर्डिंग इस तरीके से जो कि आप चेक मार्क कर लेंगे। कैटेगरी, जिस भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं उस उसे जो कि इस तरीके से आप जो कि सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आप बताएंगे एक्स सर्विसमैन है या सिविलियन सेंट्रल गवर्नमेंट सर्वेंट है तो आप इसे चेक मार्क कीजिए। एक्स सर्विसमैन है तो आप इसे चेक मार्क कीजिए। आईटीबीपी एम्प्लॉय है तो आप इसे चेक मार्क कीजिए। अगर आप अनएम्प्लॉय हैं, पीएसयू या प्राइवेट है तो ये वाला ऑप्शन जो कि सिलेक्ट कर लेंगे। आईटीबीपी एम्प्लॉय है तो आप इसे जो कि सिलेक्ट कर लेंगे। अगर आप निवासी हैं जम्मू एंड कश्मीर के, ड्यूरेशन जो है 1 जनवरी 1980 से 31 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी के बीच, तो आप इसे चेक मार्क कीजिए। अगर आप वहीं दंगों से इफेक्टेड है 1984 के दंगों से, तो आप इसे चेक मार्क कीजिए। अगर आप गुजरात दंगों 2002 से इफेक्टेड है तो आप इसे चेक मार्क कीजिए। अगर इसमें से कोई भी ऑप्शन नहीं है, not affected by any of the above three वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। अगर आप अंडर गोइंग इंटर्नशिप कर रहे हैं तो आप इसे चेक मार्क कर सकते हैं। अगर आप M B B S, M S, M D degree है, इसके इक्विवेलेंट कोई भी डिग्री है तो आप इसे चेक मार्क कर सकते हैं। अगर नहीं तो सिंपली आप इसी तरीके से छोड़ देंगे, सबमिट वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट स्टेप में आपको देखिए फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड करना है। चूज फाइल पे क्लिक करके अपना फोटो एंड चूज फाइल पे क्लिक करके अपना सिग्नेचर अपलोड कर लेंगे। फोटोग्राफ का जो कि डायमेंशन 30 केबी से 100 केबी के बीच में रहना चाहिए, जो कि जेपीजी फाइल में है। वही जो कि सिग्नेचर की बात करेंगे, जो कि 15 केबी से 30 केबी के बीच में होना चाहिए जेपीजी फाइल में। यहाँ पे जो कि चेक मार्क करेंगे, सबमिट वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद जो कि आप अपलोड डॉक्यूमेंट वाले टैब पे क्लिक करेंगे तो आपको इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। इसमें कोई भी डॉक्यूमेंट आपको जो कि अपलोड नहीं करना है। उसके बाद अप्लाई वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। अप्लाई पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए आपको अप्लाई का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। जैसे कांस्टेबल के लिए यहाँ पे अप्लाई का टैब देखने को मिल रहा है। इसी तरीके से आप नीचे आएंगे, यहाँ बार्बर के लिए भी देखिए अप्लाई का टैब देखने को मिल रहा है। बट हमें जो कि एनिमल ट्रांसपोर्ट के लिए जो कि आवेदन करना है तो यहाँ पे देखिए अपडेट हेयर का टैब देखने को मिल रहा है। आप जो कि इस पर क्लिक करेंगे, क्योंकि आपको यहाँ पे देखिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन not fulfil, तो आपको यहाँ पे जो कि अपनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन को जो कि एक बार अपडेट करना होगा। तो अपडेट हेयर वाले टैब पे हम क्लिक करेंगे। एजुकेशन वाले टैब पे आप आएंगे, यहाँ पे प्लस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद इस तरीके का आपको टैब देखने को मिलेगा। आप सबसे नीचे जाएंगे, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा मैट्रिकुलेशन और equivalent recognise board as choose the option constable animal transport. अगर आप इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं तो इसे जो कि सिलेक्ट करेंगे। वहीं अगर आप टेंथ पास हैं और आप जो कि कांस्टेबल किनल मैन के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो आप इसको इस क्वालिफिकेशन को जो कि सिलेक्ट करेंगे। जैसे हम एनिमल ट्रांसपोर्ट के लिए करना चाहते हैं तो हम इसे जो कि सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे अपने जो कि कॉलेज या इंस्टीट्यूट का नेम फिल करेंगे पूरा, कितने परसेंट हमारे थे उसे फिल करेंगे। उसके बाद सबसे लास्ट में नीचे आएंगे, यहाँ पे फिर से जो कि हम सबमिट करेंगे और जो कि अपने प्रोफाइल को जो कि अपडेट कर देंगे। अपना एजुकेशन क्वालिफिकेशन डिटेल अपडेट करने के बाद अप्लाई वाले टैब पे आप आएंगे। आपका यहाँ पे देखिए ऑप्शन देने लगा apply zero fee for application. अगर वहीं आप जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको यहाँ पे सौ रुपये फीस जो कि पे करना होगा। तो आप अप्लाई जीरो फी एप्लीकेशन वाले टैब पे क्लिक कर देंगे।
उसके बाद आपको इंस्ट्रक्शन देखने को मिलेगा, I agree वाले टैब पे आप क्लिक करेंगे, नेक्स्ट वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको प्रिंट प्रीव्यू देखने को मिल जाएगा। चीज़ों को अच्छे तरीके से मिला लेंगे कि फॉर्म में किसी भी प्रकार की कोई त्रुटि ना हो। अगर सारा डाटा ठीक हो तो आप नेक्स्ट वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। अगर कोई आपको त्रुटि लगती है तो बैक आप यहाँ से जा सकते हैं। You are exempted for paying fees, तो इसमें जो कि किसी भी प्रकार का फीस नहीं देना है अगर आप S C S T category से बिलोंग करते हैं। I agree वाले टैब पे आप क्लिक करेंगे, सबमिट वाले टैब पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपका फॉर्म जो कि फाइनल सबमिट हो जाएगा। फॉर्म फाइनल सबमिट होने के बाद आप माई एप्लीकेशन वाले टैब पे क्लिक करेंगे। जितना आपने फॉर्म फिल किया है सारी डिटेल आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। अगर आप वहीं प्रिंट प्राप्त करना चाहते हैं, एप्लीकेशन फॉर्म वाले टैब पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से अपना फाइनल प्रिंट जो कि आप प्राप्त कर सकते हैं, जिसे आप सेव करके रख सकते हैं फ्यूचर यूज के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। जब आपका एडमिट कार्ड जारी होगा तो आपको यहाँ से अपना एडमिट कार्ड भी जारी कर सकते हैं। जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, comment करें। Thank you for watching this video. Thank you दोस्तों।